हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। आज का टॉपिक है फ्रेंड, भगवान भोलेनाथ और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद पाने के लिए हमें क्या-क्या उपाय करने चाहिए। तो चलिए आज इसके बारे में जानते हैं। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। घर में सुख शांति और समृद्धि का वास बना रहे तो इसके लिए हम सभी ऐसे उपाय करते हैं जिससे कि हमारे घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास हो, क्योंकि सकारात्मक ऊर्जा से जीवन में बहुत ही बदलाव आता है। इससे न केवल हमारे सही टाइम पे सही फैसला लेने की क्षमता प्रभावित होती है, बल्कि हमारा भाग्य भी तेज होता है। इन सकारात्मक ऊर्जा के उपाय करने के अलावा क्या आप जानते हैं कि आपके घर में भगवान शिव और माता लक्ष्मी का वास होना अनिवार्य है। ऐसे में हम कुछ उपाय करके भोले बाबा से न केवल सुख शांति पा सकते हैं, बल्कि भय और आकस्मिक मृत्यु जैसी घटनाओं को भी दूर किया जा सकता है। वहीं दूसरी तरफ देखा जाए तो अगर माता लक्ष्मी का आशीर्वाद रहे तो हमें भाग्य, सुख सुविधा और अपार धन का लाभ मिल सकता है। तो आइए जानते हैं सबसे पहले कि हमारे घर में ऐसी कौन-कौन सी दिशाएं होती है जो महादेव और माता लक्ष्मी का जिनमें वास होता है और इन्हें प्रसन्न करने के लिए हमें क्या-क्या उपाय करने चाहिए। तो सबसे पहले जानते हैं हम घर की उत्तर पूर्व दिशा, क्योंकि घर की उत्तर पूर्व दिशा में भगवान शिव का वास होता है, यानी कि जो उत्तर पूर्व दिशा होती है घर की वो भगवान शिव की दिशा होती है और इस दिशा में भगवान शिव का वास होता है, क्योंकि इस दिशा में हम मंदिर बनाते हैं और इस दिशा का हमें खास ख्याल रखना चाहिए। इस दिशा में कोई भी टूटा फूटा सामान या बर्तन नहीं रखना चाहिए। भगवान शिव को हरा रंग बहुत पसंद है, इसलिए इसके अलावा इस दिशा में हरे रंग को प्रमुखता देनी चाहिए। आप अगर जीवन में मंगल चाहते हो तो घर की इस दिशा में आपको काले रंग की चीज़ें नहीं रखनी चाहिए, कोई कूड़ा कबाड़ा नहीं रखना चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखें। नेक्स्ट है, घर की उत्तर पूर्व दिशा में माता लक्ष्मी का वास भी होता है। घर की उत्तर दिशा में माता लक्ष्मी का वास होता है। कई लोग पश्चिम दिशा में भी माता लक्ष्मी का वास मानते हैं। अगर इस दिशा में माता लक्ष्मी की मूर्ति लगाई जाती है तो भाग्य हमारा साथ देने लगता है। साथ ही अगर आप पर आर्थिक तंगी की वजह से परेशान हैं तो आपको इससे भी आराम मिल सकता है। इस दिशा में साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें। साथ ही इस दिशा में लाल कपड़े में एक चांदी का सिक्का जरूर रखें, इससे आपके जीवन में धन और वैभव भी बढ़ेगा माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से। आप जानते हैं फ्रेंड, माता लक्ष्मी और भगवान शिव को प्रसन्न करने के और कौन-कौन से उपाय हैं। भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए घर में चंदन जरूर रखें। खासकर आप उत्तर पूर्व दिशा में चंदन की महक वाली कोई चीज़ जरूर रखें, इससे भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होने लगता है। इसके अलावा उत्तर पूर्व दिशा में हमें गंगा जल का छिड़काव भी जरूर करना चाहिए हमेशा, और इससे घर में पवित्रता बनी रहती है, महादेव की कृपा भी आपको प्राप्त होती है। नेक्स्ट है फ्रेंड, माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए अगर आपके घर का दरवाज़ा इस दिशा में है, यानी कि उत्तर पूर्व दिशा में, तो वहाँ शाम के समय दीपक जरूर जलाएं।
इससे जीवन के हर क्षेत्र में आपको तरक्की मिलेगी। और माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए इसके अलावा हम लाल रंग के पर्दे भी घर में ज़रूर लगा सकते हैं, क्योंकि लाल रंग माता लक्ष्मी को बहुत प्रिय है और ये हमें जीवन में ऊर्जावान बनाए रखता है, साथ ही हमारा भाग्य भी साथ देने लगता है। तो ये थे फ्रेंड भगवान भोलेनाथ और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद पाने के सरल उपाय। तो आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए तो please like, comment and share. और आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching.